Active education and information YouTube channel में आप सभी का फिर से स्वागत है। देखिए, आज की वीडियो के माध्यम से हम बात करने वाले हैं जो मध्य प्रदेश लाडली बहन बहना योजना क्या है, और इस वीडियो के माध्यम से आपको ये सारी जानकारी मिलने वाली है कि इसके आवेदन कब से स्टार्ट होंगे, लाडली बहन योजना का उद्देश्य क्या है, एमपी लाडली बहना योजना के लाभ क्या होगा और लाडली बहना योजना की पात्रता क्या होगी, लाडली बहना योजना के आवश्यक दस्तावेज कौन-कौन से लगेंगे और एमपी में इस योजना के मुख्य तथ्य क्या है और जो सूची होगी वो किस प्रकार से जारी की जाएगी। वीडियो में बने रहें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। लाडली बहना योजना से संबंधित सारी जानकारी आज आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लाडली बहना योजना क्या है। तो देखिए, लाडली बहना योजना की शुरुआत मध्य प्रदेश सरकार द्वारा की गई है। इस योजना की घोषणा मध्य प्रदेश सरकार श्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा नर्मदा जयंती के शुभ अवसर पर 28 जनवरी 2023 को बुदनी में नर्मदा तट के पावन स्थल पर की गई और जल्द ही इस योजना को सरकार द्वारा लागू कर दिया जाएगा। इस योजना के तहत प्रदेश में रहने वाले सभी बेटियों को एक हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा। हमारे देश में कई लोग आर्थिक रूप से कमजोर होने के कारण अपनी बहन को उच्च शिक्षा नहीं दे पाते। प्रदेश में रहने वाले कई लोग ऐसे भी होते हैं जो अभी भी लड़कियों लड़कियों के भेद करते हैं, तो इसलिए इस योजना का शुरुआत की गई। और मैं बात बता देना चाहता हूँ, लाडली बहना योजना ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया, पात्रता, दस्तावेज आदि के लिए आपको यह वीडियो देखना जरूरी है। इसमें अगला जो हमारा बात आती है इसकी योजना की डेट, तो देखिए फॉर्म भरने की जो डेट है यहाँ पर मार्च से स्टार्ट होंगे और जून में इस योजना के पैसे महिलाओं के बैंक अकाउंट में आना शुरू हो जाएंगे। इसके बाद हम बात करें कि जो लाडली बहना योजना है इसका उद्देश्य क्या है। तो देखिए, लाडली बहना योजना का मुख्य रूप से जो शुरुआत करने का उद्देश्य है ये बालिकाओं के भविष्य को उज्जवल बनाना है, ठीक है, और उनमें सकारात्मक सोच को बढ़ावा देना है। और मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना की शुरुआत इसलिए भी की गई है ताकि आर्थिक रूप से सहायता की जा सके। और इसमें निम्न सभी मध्यम वर्ग के बहनें, किसी भी जाति की बहनें हो, सामान्य वर्ग, पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, सभी बहनों को यहाँ समान रूप से योजना का लाभ मिलेगा। अब प्रदेश में रहने वाले सभी बहनों को एक हज़ार रुपये हर महीने दिया जाएगा। पाँच साल में साठ हज़ार रुपये दिया जाएगा ताकि वह आर्थिक रूप से मजबूत हो सके। इस योजना पर सरकार द्वारा पाँच वर्षों में साठ हज़ार करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा। अगला हमारा टॉपिक की हम यदि बात करें कि जो एमपी लाडली बहना योजना का लाभ है, ठीक है, इसमें लाभ उन्हीं आर्थिक रूप से जो कमजोर है उन्हीं को दिया जाएगा और प्रति माह एक हज़ार रुपये प्रदान किया जाएगा। योजना के अंतर्गत दिए गए दिए जाने वाले लाभ को महिला के बैंक खाते में सीधे डीबीटी के माध्यम से भेजा जाएगा, जिससे भ्रष्टाचार की कोई गुंजाइश नहीं होगी। यदि कोई महिला पहले से किसी भी योजना के तहत लाभ उठा रहे हैं तो उसे भी इस योजना में शामिल किया जाएगा। महिला चाहे किसी भी धर्म, जाति एवं जनजाति से नाता रखती हो, सभी को इस योजना में शामिल किया जाएगा। पेंशन पाने वाली महिला भी इस योजना का हिस्सा बन पाएगी। इसी के साथ हम अगला टॉपिक पर यदि बात करें यहाँ पर कि जो हमारा लाडली लक्ष्मी बहना योजना की जो पात्रता होगी वो किन किन लोगों को मिलेगी। देखिए, इसमें बताया गया कि निम्न वर्ग, मध्यम वर्ग, किसान एवं गरीब महिलाओं को इस योजना में शामिल किया जाएगा। जिन महिलाओं के परिवार आयकर दाता श्रेणी में, तो उन्हें इस योजना के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाएगा। यदि वो आयकर दाता की श्रेणी में आते हैं, यानी कि यदि किसी भी प्रकार से इनकम टैक्स को भुगतान करते हैं, तो उनको इस योजना में नहीं लिया जाएगा। केवल ऐसे ही महिलाओं को शामिल किया जाएगा जिनका परिवार किसी प्रकार से इनकम टैक्स का भुगतान ना करता हो। मध्य प्रदेश की मूल निवासी होनी चाहिए, अर्थात उनके पास मध्य प्रदेश का निवासी प्रमाण पत्र होना आवश्यक है। महिलाएं चाहे किसी भी जाति, धर्म, समान, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग से नाता रखती हो, उन्हें इस योजना में शामिल किया जाएगा। जो भी महिलाएं आंगनबाड़ी, रसोईया, आशा बहू, स्वयं सहायक समूह से ताल्लुकात रखती है, तो उन्हें भी मध्य प्रदेश बहना योजना में शामिल किया जाएगा। यदि कोई भी महिला पहले से किसी योजना जैसे पेंशन, लाडली लक्ष्मी योजना, संबल योजना आदि के अंतर्गत लाभ उठा रही है, तो उसे भी इस योजना के तहत अलग से लाभ पहुंचाया जाएगा। इसके बाद इसमें आवश्यक दस्तावेज की हम यदि बात करें, दस्तावेज कौन कौन से, ठीक है, आपके दस्तावेज की आवश्यकता जो होगी तो Aadhaar card, mobile number, voter card, PAN card या राशन कार्ड, आवासीय प्रमाण पत्र, आयु संबंधित प्रमाण पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, बैंक खाते की जानकारी, पहचान का प्रमाण पत्र, फैमिली प्लानिंग का प्रमाण पत्र, उम्मीदवार की फोटो, इसमें दस्तावेज की आवश्यकता होगी। अब देखिए, इस योजना से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। योजना का नाम एमपी लाडली बहना योजना, राज्य यहाँ मध्य प्रदेश में शुरुआत किया गया, शुरू किया गया श्री शिवराज सिंह चौहान जी के द्वारा। विभाग महिला एवं बाल विकास विभाग के तहत इसको चालू किया गया। कैटेगरी एमपी गवर्नमेंट स्कीम यानी कि मध्य प्रदेश सरकार की योजनाएं। लाभार्थी प्रदेश की महिलाएं। आर्थिक लाभ बारह हजार रुपये प्रतिवर्ष। पात्रता जो महिलाएं आयकर नहीं देती है। आधिकारिक वेबसाइट, अभी आधिकारिक जो वेबसाइट है ये जारी नहीं किया गया, तो इस वेबसाइट को जारी जैसे ही होगा हम इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट्स करके आपको बता देंगे। उसी के साथ साथ लाडली बहना योजना लाभार्थी सूची 2023।
तो देखिए, ऑनलाइन आवेदन होने के पश्चात जो लाभार्थी सूची है ये आपको इसकी वेबसाइट पर जारी कर दी जाएगी। इसमें आपका आवेदनकर्ता अपना नाम चेक कर पाएंगे। इस योजना के तहत महिलाओं को रक्षाबंधन के पहले उनके खाते में लाभ पहुंचा दिया जाएगा। मैं आशा करता हूं कि आपको जानकारी बहुत अच्छे समझ में आई होगी। इस योजना से संबंधित जुड़ी जानकारी के लिए यदि कोई से डाउट्स है तो आप हमें कमेंट्स कर कर पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.